ओम श्री महालक्ष्मी नमः। नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे दीपावली के दिन धन लक्ष्मी दीपक किस प्रकार से जलाएँ। ये दीपक किस प्रकार से आप तैयार करें जिससे माँ लक्ष्मी तुरंत ही प्रसन्न हो जाती हैं। वर्ष भर आपके यहाँ धन धान्य, आर्थिक स्थिति सब कुछ मज़बूत हो जाती है, इसमें कोई कमी नहीं आती है। माँ लक्ष्मी का स्थिर वास होता है। जो व्यक्ति इस प्रकार से दीपावली की रात्रि को दीप प्रज्वलित करता है, इसे धन लक्ष्मी दीपक कहते हैं। आइए जानते हैं यह दीपक किस प्रकार से बनाया जाता है और किस प्रकार से इसकी देखभाल करनी चाहिए। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी के उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करने का यह सबसे सरल और आसान उपाय है। इसे घर के कोई भी सदस्य कर सकते हैं। याद रखें, यह दीपक प्रदोष काल में जलाई जाती है, इसलिए कुछ खास जो चीज़ें होती हैं उन्हें पहले से ही इकट्ठा करके रख लें। सबसे पहले हम फर्श पर एक चौका तैयार करेंगे। चौका इस प्रकार से तैयार करें जो कि चौकोर हो, गोल नहीं बनाना चाहिए। इस चौके पर हम हल्दी की मदद से अष्टदल कमल बनाएँगे। माँ लक्ष्मी को अष्टदल कमल बहुत अधिक प्रिय है। इतना ही नहीं, माँ लक्ष्मी के आठ स्वरूप माने जाते हैं। अष्टदल कमल उन्हीं आठों स्वरूप को प्रतीक माना जाता है, इसलिए इस दीपक को प्रज्वलित करने के लिए अष्टदल कमल का निर्माण करें। यदि हल्दी नहीं है तब चावल से भी आप अष्टदल कमल का निर्माण कर सकते हैं, लेकिन हल्दी से किया हुआ बहुत ही शुभ होता है। बीच में हम डालेंगे अक्षत। याद रखें, जो अक्षत हम इसमें बीच में डालेंगे वह साबुत होने चाहिए, इसलिए अक्षत को आप एक दिन पहले ही चुनकर अच्छी प्रकार से साफ कर लें। कहीं से भी वह खंडित या टूटे फूटे अवस्था में नहीं होने चाहिए। इसके पश्चात हम लेंगे एक पान का पत्ता। पान के पत्ते के अग्रभाग और जो पीछे का यह भाग है इसे थोड़ा सा हम तोड़ देंगे, क्योंकि माना जाता है इस पर दरिद्रता का वास होता है। इस पर अष्टगंध चंदन या फिर कुमकुम से इसमें थोड़ा सा इत्र जरूर मिला लें, खासकर गुलाब के इत्र। इत्र माँ लक्ष्मी को बहुत अधिक प्रिय है। इस पर श्रीम लिखेंगे, श्रीम को पूर्ण तरीके से ही लिखें, आधा अधूरा ना लिखें। श्रीम माँ लक्ष्मी का बीज मंत्र है। थोड़ा सा इसके ऊपर हम अक्षत और गुलाब की पंखुड़ियों को डालेंगे। फिर एक दीपक हमने पहले से ही तैयार करके रख लिया है। बड़ा दीपक होना चाहिए जो रात्रि, पूर्ण रात्रि ये जलना चाहिए।
बड़े से दीपक में हम बातें करेंगे और दीपक में भी चंदन, अष्टगंध, थोड़ी सी शक्कर और दो लौंग डालेंगे। दीपक में जो बाती हम करेंगे वो रुई और लाल धागे दोनों का मिला के हम करेंगे। दीपक को हम इस पान के पत्ते पर स्थापित करेंगे। दीपक का मुख उत्तर दिशा की तरफ होना चाहिए, यह अवश्य ही ध्यान रखेंगे। एक छोटा सा कपूर का टुकड़ा डाल दें। ऐसा करने से घर की सारी नकारात्मक ऊर्जाएं समाप्त हो जाती हैं। यह दीपक आपको प्रदोष काल के समय ही प्रज्वलित कर देनी है, क्योंकि प्रदोष काल के समय माता रानी भ्रमण करना शुरू कर देती हैं। मान्यता है कि जहाँ भी यह दीपक प्रदोष काल के समय प्रज्वलित हो जाता है, माँ लक्ष्मी उस घर में प्रसन्न होकर के वास करती हैं। दीपक प्रज्वलित करते समय इस मंत्र का जरूर ध्यान करें। शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदा शत्रु बुद्धि विनाशाय दीपम ज्योति नमस्तुते। दोस्तों, इस प्रकार से दीपक जला करके आप उनकी आराधना करें, माँ लक्ष्मी की पूजा करें। मध्य रात्रि को माँ लक्ष्मी के एक मंत्र का कम से कम 108 बार जाप करें। यकीन मानिए, अगले वर्ष दीपावली आने तक आपको चमत्कार दिखेगा। अगले वीडियो में हम जानेंगे माँ लक्ष्मी के ऐसे पांच मंत्र जिन्हें जाप करते ही आपकी आर्थिक स्थिति सुधरने लगेगी। यदि आज का वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और अन्य लोगों को भी शेयर करें। अगले वीडियो में हम नई जानकारी के साथ फिर से मिलेंगे। तब तक आप सभी स्वस्थ रहें, सुखी रहें और मुस्कुराते रहें। माँ लक्ष्मी की कृपा पर सदैव बनी रहे।